So guys, मेरे पास बहुत सारे इंस्टाग्राम पे या फिर व्हाट्सएप पे भी मैसेज आ रहे थे कि भैया हमें एक लेना है laptop, हम एक अभी स्टूडेंट है और हमें ये नहीं पता कि best laptop under 50,000, 50,000 के अंदर या फिर 30,000 के अंदर भी हमें Best Laptop चाहिए। तो यार कौन सा laptop होना चाहिए आपके लिए? सही laptop मैं बताऊंगा, या मैकबुक या विंडो, क्योंकि आप जानते हो कि मैकबुक आप, आप सत्तर, साठ सत्तर हज़ार के आसपास भी मैकबुक ले सकते हो, मैकबुक एम वन। क्या उसकी तरफ हमें जाना चाहिए या फिर हम अपनी विंडोज़ की तरफ भी जाएं, पचास हज़ार रुपये में हम विंडो ही ले लें? तो ये जो क्वेश्चन है इसका जो आंसर मैं इस वीडियो में दूंगा और Top 5 laptop मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ कि यार ये बेस्ट है 2023 में। 2024 का पता नहीं बिकॉज 2024 में कुछ भी हो सकता है, बट अभी के लिए मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, आई कैन गारंटी यू कि ये जो 5 मैं laptop लाया हूँ वो one of the best laptops होंगे। तो before starting the video, you know what you have to do, give support and then let get started. चलो सबसे पहले बात करते हैं कि कौन से laptop की तरफ आपको जाना चाहिए, विंडो या मैकबुक। तो मैं ऐसा बोलूँगा किसी की तरफ मत जाओ, पहले अपना रिक्वायरमेंट समझो, नीड समझो कि यार मुझे क्या काम करना है, है ना। कोई आप बोले कि भाई तुझे, आ, तुझे क्या करना है, गेमिंग करनी है, तो तुम मैकबुक ले, मैकबुक में गेमिंग बहुत अच्छी होती है। बकवास है, गेमिंग होती है अच्छी, बट ढाई लाख रुपए आपको स्पेंड करने पड़ेंगे, दो लाख ढाई लाख रुपए, तब आप गेमिंग मैकबुक में अच्छी कर पाओगे। अब बट आप 1 लाख में वही गेमिंग अच्छी कर पा रहे हो विंडोज़ में, तो क्या प्रॉब्लम है, पैसे तो बचे ना आपके, 1.5 लाख से हुए ना। तो ये जो ट्रिक्स हैं ये इस वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे। तो सबसे जो फर्स्ट laptop है जो मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ, इन्फिनिक्स इनबुक एक्स थ्री स्लिम। ये laptop है जिसका जो प्राइस है वो 41,000 के अराउंड है, मतलब इकतालीस हज़ार रुपये आप समझ सकते हो। इसमें जो प्रोसेसर है वो सुनो यार, आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन का प्रोसेसर है और इसकी जो रैम है वो सोलह जी बी रैम है, पाँच सौ बारह G B S S D इसके अंदर इंक्लूड है, समझ रहे हो। तो बहुत, और इसका जो स्टाइल आप देख सकते हो दिखने में भी बहुत कूल लगता है। और ये एक नया ब्रांड है इन्फिनिक्स, और इकतालीस हज़ार रुपये में आपको I five twelve generation with sixteen G B RAM, पाँच सौ बारह G B S S D, ये यार अपने आप में बहुत बड़ी बात है बिकॉज ये चीज़ आपको सा-, 60 के आसपास मिलती है, 60-70 के आसपास मिलेंगे, ये आपको इकतालीस हज़ार रुपये में दे रहा है क्योंकि ये नया ब्रांड है ऑब्वियसली और ये इंडिया में अपना पकड़ बना रहा है, तो इसलिए ऐसे ऑफर आपको दे रहा है। एंड, अ, अब बात करते हैं कि यार ये सही रहेगा या नहीं, तो इसके ऊपर मैं बात करूँ तो इंटरनेट से ही पढ़ के नहीं बोल रहा, कहीं से देख करके नहीं बोल रहा, ये रिव्यू पढ़ लिए नहीं। मेरा एक फ्रेंड है, क्लोज फ्रेंड, वो इन्फिनिक्स का ये यूज़ करता है, अ, laptop जो मैंने बताया इनबुक, वो यूज़ कर रहा है। तो उसने मुझे ये बोला कि भैया मेरे को एक साल के आसपास हो गए इस laptop को यूज़ करते करते, अभी तक सच है ऐसी कोई प्रॉब्लम उसको फेस नहीं हुई कि यार इसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही हो या फिर वो अभी भी सर्विस सेंटर नहीं किया। तो उसका पॉइंट ऑफ व्यू था, उसके हिसाब से मैं बोल रहा हूँ कि उसने मुझे ये चीज़ बताई, फिर मैं आपको बता रहा हूँ कि सही है, ऐसा नहीं है। बट हाँ, एक प्रॉब्लम उसको फेस करने को मिला था, क्या कुछ टाइम बाद बस उसे चार्जर लगा कर के ही चलाना पड़ रहा था। चार्जर जैसे आप निकालोगे उसका बैटरी बैकअप बहुत कम हो जा रहा था, मतलब आधा घंटा या एक, एक घंटा मैक्स टू मैक्स मान लो, एक घंटा ही रह रहा था। तो ये एक उसको प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही थी इन्फिनिक्स में। अब आप बेहतर समझ सकते हो, जो भी चीज़ थी यार सच बताना ज़रूरी है ना। अगर आपका बजट कम है तो you can go with that, आप इसके साथ जा सकते हो विद, मतलब इसमें आप एंड्रॉइड स्टूडियो मतलब हेवी से हेवी कोडिंग कर सकते हो और छोटी मोटी वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हो, छोटी मोटी क्या अच्छी खासी वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हो, फोर के भी कर सकते हो easily, because sixteen G B RAM है। सो गाइस अब बात करते हैं सेकंड laptop. सेकंड laptop आता है आपका एसर वन फोर्टीन। तो ये बहुत कम रेंज में, जैसे आपका जो बजट है वो और भी कम है यार, मेरा मतलब बजट तीस हज़ार के आसपास है, तीस हज़ार, तब आप ये laptop ले सकते हो। इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या है, इसमें जो प्रोसेसर है वो I three eleven generation processor है, जो कि यार सही है, बेकार नहीं है। और सबसे अच्छी चीज़ इसमें चार नहीं आठ जी बी रैम आपको मिलती है, D D R four RAM है, और फिर जो स्टोरेज है वो दो सौ छप्पन G B S D D नहीं एस एस डी है। तो तीस मतलब इसका जो प्राइस है वो अट्ठाईस हज़ार के आसपास है, twenty seven thousand nine hundred nineteen, मतलब अट्ठाईस हज़ार समझ लो यार, दस रुपये उसको दे देना <laughs> दुकान वाले को, भाई तू रख दस रुपये, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये अट्ठाईस हज़ार रुपये आपको पड़ेगा। और आई थ्री में ठीक है इलेवन जनरेशन भी है और एट जी बी रैम भी है, तो आप इसमें भी अपना जो लाइट वर्क है जैसे कि फोटोशॉप हो गया या फिर आप पीपीटी बनाते हो, तो ये सब काम आप इजीली कर पाओगे। और हाँ इसमें अभी आप कोडिंग कर सकते हो, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि एंड्रॉयड स्टूडियो बहुत स्टेबल हो चुका है, तो you can do coding in that also, आप इसमें भी कर सकते हो। एसर वन फोर्टीन बढ़िया laptop है यार, रिकमेंडेड है। तो अब बात करते हैं इससे और हाई, मतलब ये तो हम चलेगा भैया, अभी हमने तीस हज़ार रुपये में देख लिया, चालीस हज़ार रुपये में देख लिया, अब देखते हैं इससे एक और Best laptop. अब बात करते हैं नंबर थर्ड laptop जो कि एसर एस्पायर सेवन है। तो इसका भी जो प्रोसेसर है ना वो, वो है आपका आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन। जो अभी मैंने फर्स्ट नंबर पे बात किया था इन्फिनिक्स वाला, वो भी आई फाइव था ट्वेल्व जनरेशन। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है अब बात करते हैं। देखो जो इन्फिनिक्स वाला था वो आपको इकतालीस हज़ार रुपये में मिल रहा था, बट उसका जो प्रोसेसर का गीगा हर्ट्स था ना वो one point three giga hertz था, समझ रहे हो। और जो ये वाला मैं बता रहा हूँ जो कि थर्ड नंबर पे है हमारा एसर एस्पायर सेवन, इसका जो गीगा हर्ट्स है वो थ्री पॉइंट थ्री गीगा हर्ट्स है, वो <laughs> मतलब समझ रहे हो तीन गुना, ऑलमोस्ट तीन गुना ज़्यादा है आपके इन्फिनिक्स से। तो इसीलिए इसका जो रेट भी है वो उसी हिसाब से है। और इसमें भी आपको D D R four, D D R four RAM मिलती है, एट जी बी रैम है। इसके अंदर सबसे अच्छी चीज़ ये है कि integrated four G B graphic card आपको मिलता है अलग से, है ना। और इसमें स्टोरेज जो है आपको five one two S S D मिलती है, जी बी एस एस डी, मतलब पाँच सौ बारह एस एस डी आपको है। और बढ़िया, मतलब ये laptop मेरा फ्रेंड यूज़ कर रहा था, उस, वो कोडिंग करता था, मैंने भी समटाइम्स उसके laptop में कोडिंग की थी, तो बहुत बेस्ट चल रहा था, मतलब हैंग वैंग कुछ नहीं हो रहा था, एंड्रॉइड स्टूडियो एकदम पानी की तरह चल रहा था। बढ़िया laptop, most powerful laptop under fifty के मैं बोल सकता हूँ। अगर आप इसमें दिवाली पे वेट कर रहे हो तो ये laptop आप दिवाली पे बहुत बढ़िया रेट में ले सकते हो। अब बात करते हैं नंबर फोर laptop की, जो हमारे फोर्थ पोजीशन पे है, जो कि मैं बोल सकता हूँ इस प्राइस रेंज में इसके मुकाबला कोई नहीं कर सकता। भैया किंग किंग कौन है? किंग है हमारे एप्पल, है ना। तो मैकबुक एम वन जो कि आपको सत्तर हज़ार के आसपास अभी मिल रहा है और ऑफर लगाओगे तो ये आपको पचास, साठ या पैंसठ भी पड़ सकता है, depends on the offer, but हाँ इतना आप ले सकते हो। तो इस प्राइस रेंज में जो M one MacBook M one है, मैकबुक एयर एम वन, ये one of the best laptop मैं बोल सकता हूँ। कोडिंग के लिए, आपके पर्सनल यूज़ के लिए, पीपीटी बनाने के लिए, हल्के फुल्के यूज़ के लिए, एडिटिंग के लिए भी सही है यार, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट गेमिंग के लिए तो गेमिंग के लिए भाई ये नहीं है, साथ सीधी सीधी बात, गेमिंग के लिए ये नहीं है। मैकबुक एयर एम वन गेमिंग के लिए नहीं है। हाँ लाइट गेमिंग कर सकते हो, ऐसा नहीं कभी यार मन किया कि चलो यार एक महीने में एक बार थोड़ा हम गेम खेल लें, तो वो तो आप कर सकते हो। अब आप एक महीने में तीसों दिन गेमिंग करोगे तो फिर वो प्रॉब्लम आपको कहीं ना कहीं फेस करने को मिलेगी, बट गेमिंग के लिए नहीं है। और laptop की कॉन्फ़िगरेशन सुनोगे तो बहुत बेहतरीन laptop है, एम वन चिप है खुद एप्पल वालों का, एट जी बी रैम इसके अंदर आपको मिल जाती है और टू फिफ्टी सिक्स जी बी इसका स्टोरेज आपको एस एस डी मिल जाता है। इसका जो कैमरा है वो मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है, जो सात सौ बीस, you know <clears throat> सात सौ बीस पिक्सल का है और बहुत सही है, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। और इसका जो बैटरी बैकअप है वो मुझे सबसे अच्छा लगता है, जो कि इसका बैटरी बैकअप कंपनी क्लेम करती है अप टू 18 आवर्स, मतलब 18 घंटे चल जाएगा। नहीं 18 घंटे विश्वास मत करो तो 15 घंटे तो विश्वास कर लो, मतलब आप इसको ना दो दिन जो लाइट वेट यूज़ करता है दो दिन आराम से बिना चार्जिंग के यूज़ कर सकते हो। तो ये मैं बोल सकता हूँ one of the best laptop है कोडिंग के लिए, पर्सनल लाइट वेट के लिए, एडिटिंग के लिए ले सकते हो, मैकबुक की तरफ जा सकते हो, बहुत बढ़िया चॉइस है। बट गेमिंग नॉट, गेमिंग के लिए नहीं। अब बात करते हैं नंबर फिफ्थ की, जो फिफ्थ पोजीशन में रखा है, जो कि सबसे इन सबका अभी जो बताया ना सबका बाप है वो क्या, मैकबुक एयर एम टू। तो अभी मैंने एम वन की बात की थी, अब मैं एम टू की बात कर रहा हूँ। और एम वन एम टू में ज़्यादा डिफरेंसेस यहाँ देखने को नहीं मिलेगा आपको, बस उन्नीस बीस देखने को मिलेगा। अगर आप थोड़ा सा और वेट करोगे, दो महीने और वेट करोगे तो आपको एम थ्री मिल जाएगा। तो एम थ्री अभी मतलब समझ सकते हो कि एक लेवल ऊपर है, दो महीने वेट करना चाहते हो तो। अगर नहीं करना चाहते तो एम टू भी ले सकते हो। एम टू का जो फर्स्ट मेरे को पहली जो थिंग है वो बहुत अच्छी लगती है, क्या इसका लुक। एप्पल वालों ने एम वन का जो लुक देखोगे वो मतलब ओल्ड ओल्ड laptop जैसा ही है, बट एम टू का जो लुक है वो बिल्कुल डिफरेंट चेंज करके रख दिया। मुझे पर्सनली उसका लुक बहुत अच्छा लगता है। तो वो <clears throat> जो बिल्ड क्वालिटी है, लुक एंड फील है, वो बहुत अलग है Apple M two MacBook Air एम टू का। और इसके अंदर एट जी बी रैम आपको मिलता है, आप इसको एक्सपेंड कर सकते हो ट्वेंटी फोर जी बी तक। और इसका जो बेस वेरिएंट है वो दो सौ छप्पन ही जी बी है और इसको आप एक्सपेंड कर सकते हो टू टी बी तक, डिपेंड्स ऑन योर रिक्वायरमेंट। और इसकी जो बैटरी है वो भी कंपनी क्लेम करती है कि भाई ये अठारह घंटे तक चलेगा आराम से, तो बहुत सही है। इसके अंदर छः कोर न्यूरल इंजन है और इसका जो कैमरा है वो बहुत सही है, जो कि उसमें सात सौ बीस पिक्सल का था, इसमें एक हज़ार अस्सी पिक्सल का है, तो कैमरा आपका एडवांस हो गया है, बहुत सही है। और इसमें जो चार्जर है वो थर्टी वॉट का अडेप्टर चार्जर आपको मिलता है। तो ये एम टू की रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन थी, एम टू की स्पेसिफिकेशन थी। और एम टू आपको अराउंड पड़ेगा, अभी तो मेरे ख्याल से नब्बे हज़ार का है। अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, आप फ्लिपकार्ट पे भी देखोगे, Amazon पे भी देखोगे, तो नाइन्टी थाउजेंड में आपको ये ईजिली मिल जाएगा, क्योंकि एम थ्री आने वाला है तो अभी ये प्राइस और ड्रॉप होगा अगर आप दो तीन महीने वेट कर सकते हो तो। अगर नहीं कर सकते तो you can definitely go with that laptop, because ये laptop मैं बोल सकता हूँ तूफान है भैया, तूफान। एम वन कहीं ना कहीं फास्ट है, बट एम टू ठीक है लुक एंड फील में भी। और उन्नीस बीस में क्या है यार, एम वन में आप मान लो एम वन आपका एक मिनट पहले प्रोसेसिंग कर लेगा और एम टू एक मिनट बाद प्रोसेसिंग कर लेगा। हाई प्रोसेसिंग की बात करूँ, जब वीडियो एडिटिंग, बहुत हेवी वीडियो एडिटिंग कर रहे हो फोर के में दो तीन लेयर के साथ, तो वहाँ पर ये बात आएगी जो मैं बोल रहा हूँ कि एम वन एक मिनट फास्ट चला जाएगा, एम टू एक मिनट पीछे हो जाएगा, तो एक मिनट में कौन सा पहाड़ तोड़ लोगे यार, ये बताओ, है ना। तो और लुक एंड फील बहुत अच्छा है। तो personally I will recommend you कि अगर आपको laptop लेना है, आपका बजट है कि भैया मैं अस्सी नब्बे हज़ार रुपये खर्च कर सकता हूँ, तो definitely you can go with that M two MacBook Air M two के साथ। अगर आपका बजट कम है, तीस हज़ार रुपये है, तो तीस हज़ार रुपये में आप एसर के साथ जा सकते हो, जो मैंने बताया था। अगर चालीस हज़ार या पचास हज़ार रुपये है तो आप इन्फिनिक्स या फिर आप एसर के साथ जा सकते हो विंडोज़ के साथ। आपका उसके उससे ज़्यादा है तो you can, I will definitely recommend you कि आप डेफिनेटली मैकबुक एयर एम टू की तरफ जाओ। चलो होप सो समझ में आया हो कि यार ये टॉप फाइव जो मैंने laptop बताया ये डेफिनेटली आपके लाइफ में काम आने वाले होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को डेफिनेटली लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और आपको कोई भी डाउट है कि यार ये चीज़ समझ में नहीं आई तो क्या करना है, कमेंट करके पूछो यार कि क्यों वेट कर रहे हो। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।